एसएससी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का हम लोग सॉल्व कर रहे हैं। उन्नीस सौ निन्यानवे से लेकर अभी तक जो एसएससी में सारे क्वेश्चन आए हैं, उनको हम लोग चैप्टर वाइज सॉल्व कर रहे हैं। तो हम लोग आज देखेंगे चैप्टर ट्वेल्व मिसिंग नंबर का जो है question number one to five, लुप्त संख्या ज्ञात करना। तो पहला क्वेश्चन आपका है, एक दिया है आपका एक नौ पच्चीस चार सोलह छत्तीस नौ पच्चीस क्वेश्चन मार्क। तो पैटर्न समझ के आपको यहाँ पे क्वेश्चन मार्क की जगह पे फिल करना है कि इन चारों ऑप्शन में दिए गए नंबर में कौन सा भरा जाएगा। तो देखते हैं हम लोग एक नौ पच्चीस, पच्चीस हमारा क्या है, ये पाँच का स्क्वायर है और नौ तीन का स्क्वायर है और एक को हम लोग एक का स्क्वायर लिख सकते हैं, यानी एक का स्क्वायर, तीन का स्क्वायर, पाँच का स्क्वायर। चार जो लिखा है इसको हम लोग दो का स्क्वायर लिख सकते हैं, सोलह को चार का स्क्वायर और यहाँ पे जो छत्तीस है ये छः का स्क्वायर। अब हमको पैटर्न पता चल रहा है कि अगर ये दो है, दो का स्क्वायर तो अगला चार का, यानी दो दो ऐड होता चला जाएगा, नीचे वाला छः का स्क्वायर। तो यहाँ पे ये नौ है, ये तीन का स्क्वायर है और ये पच्चीस है, ये पाँच का स्क्वायर है। तो तीन और दो पाँच और ये नीचे हो जाएगा सात का स्क्वायर, यानी यहाँ पे जो नंबर भरा जाए आपका सात का स्क्वायर यानी उनचास। ऑप्शन बी करेक्ट हो गया हमारा। क्वेश्चन नंबर दो हम लोग देखते हैं, तेरह उन्नीस चार इकहत्तर नौ आठ एक सौ अट्ठाईस बत्तीस क्वेश्चन मार्क। तो यहाँ पे क्वेश्चन मार्क की जगह पे इन चारों ऑप्शन में से कौन सा नंबर आएगा। तो ये दोनों जो दिए हैं इनसे हमको पैटर्न देखना है, पैटर्न फाइंड करके यहाँ पे क्वेश्चन मार्क फिल करना है। तो ये तेरह उन्नीस चार और इकहत्तर नौ आठ, इनमें क्या पैटर्न आपका हो सकता है ये हमको चेक करना है। अब देखिए तेरह और उन्नीस को अगर जोड़ दें तो उन्नीस एक बीस बत्तीस हो जाएगा। तो उन्नीस और तेरह को अगर जोड़ें आप तो ये हो जाएगा बत्तीस, और बत्तीस में अगर आठ से डिवाइड करेंगे तब ये हमारा चार आएगा। यानी नीचे वाला नंबर कब आता है, ऊपर वाले दोनों नंबर को ऐड करके आठ से डिवाइड करने पर। ये पैटर्न देखें यहाँ पे फॉलो हो रहा है, इकहत्तर और नौ को जोड़ें और इसको आठ से डिवाइड करें तो देखें हमारा आठ आता है। यहाँ पे जो है आपका ये दस है, इकहत्तर नौ और ये दस। अब इकहत्तर और नौ को हम लोग जोड़ेंगे तो इकहत्तर और नौ आपका हो जाएगा अस्सी, और अस्सी में आठ से डिवाइड करेंगे तो आपका आ गया दस। यानी ऊपर वाले दोनों नंबर को ऐड करके आठ से डिवाइड किया तो तीसरा नंबर नीचे वाला मिल जा रहा है। तो अगर सेम पैटर्न यहाँ पे फॉलो होगा तो एक सौ अट्ठाईस प्लस बत्तीस, ऊपर वाले दोनों नंबर को हमने जोड़ दिया और उसको जोड़ने पे जो आया उसको आठ से डिवाइड कर देंगे। तो आठ दो दस के जीरो हासिल एक हो गया, तीन एक चार दो छः एक सौ साठ बटा आठ, तो ये हो जाएगा आठ दो सोलह बीस आ गया। तो ऑप्शन हमारा बी करेक्ट हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर तीन हम लोग देखते हैं, तीन उनतालीस तीन और ये छः पाँच ऐसे दिया है आपका। यहाँ पे क्वेश्चन मार्क है तो क्वेश्चन मार्क की जगह पे क्या फिल किया जाए, तो इन दोनों से हम लोग पैटर्न फाइंड करेंगे। देखिए तीन उनतालीस तीन और ये छः पाँच, अब उनतालीस ये हमारा कैसे आ सकता है इन चारों नंबरों का। देखिए अगर छः और पाँच का मल्टीप्लाई कर दें तो छः पंचे तीस हो जाएगा और इन तीन और इन तीन का मल्टीप्लाई करेंगे तो नौ हो जाएगा और दोनों को ऐड कर देंगे तो उनतालीस आ जाएगा। यानी ये नंबर यहाँ पे जो है छः और पाँच, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दिया और प्लस ये दोनों नंबर जो यहाँ पे हैं इन दोनों को मल्टीप्लाई करके ऐड कर दिया तो छः पंचे तीस और नौ आपका हो गया उनतालीस, बीच वाला नंबर आ जा रहा है। ये पैटर्न देखें यहाँ पे फॉलो हो रहा है, पाँच और सात को मल्टीप्लाई किया और इसमें जोड़ेंगे हम लोग चार गुणे चार, तो देखिए बीच वाला नंबर आ रहा है, ये हो गया पाँच सत्ते पैंतीस और चार चौके सोलह, पैंतीस और सोलह हो गया इक्यावन। तो पैटर्न हमको पता चल गया, क्वेश्चन मार्क की जगह पे क्या होगा, पाँच गुणे पाँच प्लस तीन गुणे चार, तो हो जाएगा पच्चीस प्लस बारह, पच्चीस और बारह आपका हो गया थर्टी सेवन और ऑप्शन आपका बी करेक्ट हो गया। क्वेश्चन नंबर चार हम लोग देखते हैं, यहाँ पे है पाँच तेईस एक तीन चार, यहाँ पे सात चौवन चार तीन छः और यहाँ पे नंबर दिए गए हैं, ये क्वेश्चन मार्क यहाँ पे है, तो इन दोनों से पैटर्न फाइंड करना है, फिर यहाँ क्वेश्चन मार्क की जगह पे फिल करना है। तो देखिए पाँच तीन एक चार और तेईस में कैसे हमारे ये तेईस आ सकता है, इधर पाँच चौके बीस और तीन इक्के तीन, यानी पाँच और चार को मल्टीप्लाई कर लें और उसमें ऐड कर दें हमारा तीन और एक को मल्टीप्लाई करके, यानी इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दिया गया और इन दोनों को और दोनों को मल्टीप्लाई करके ऐड कर दिया गया, तो आपका हो गया बीस प्लस तीन बराबर तेईस। ये पैटर्न देखें हमारा यहाँ पे फॉलो हो रहा है, इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा सात गुणे छः प्लस इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका हो जाएगा तीन गुणे चार, तो सात छक्के बयालीस और बारह आपका हो जाएगा चौवन, तो ये बीच वाला नंबर आ जा रहा है। तो सेम पैटर्न यहाँ पे होगा हमारा, यानी इन दोनों नंबर को मल्टीप्लाई किया जाएगा और यहाँ पे जो क्वेश्चन मार्क की जगह होगा इसको मल्टीप्लाई किया जाएगा और दोनों को ऐड किया जाएगा तो बीच वाला नंबर आएगा। तो यहाँ पे हम लोग मान लेते हैं एक्स है, तो क्या हो जाएगा ग्यारह गुणे दो प्लस एक्स गुणे नौ बराबर हो जाएगा चालीस, यानी ग्यारह दुना बाईस हो गया, बाईस प्लस नौ एक्स बराबर चालीस, तो नौ एक्स बराबर चालीस माइनस बाईस, तो चालीस में से बाईस जाएगा अट्ठारह, तो नौ एक्स बराबर अट्ठारह, तो एक्स बराबर अट्ठारह बटा नौ, एक्स बराबर अट्ठारह बटा नौ, यानी ये एक्स बराबर आ गया दो, तो ऑप्शन सी करेक्ट हो गया।
क्वेश्चन नंबर फाइव हम लोग देखते हैं, बारह अट्ठारह तीस और यहाँ नीचे है छः, सोलह बत्तीस चालीस और यहाँ है आठ, छत्तीस अट्ठारह सत्ताईस, यहाँ क्वेश्चन मार्क। तो क्वेश्चन मार्क की जगह पे हमको फिल करना है इन दोनों से पैटर्न देख के। तो यहाँ पे है आपका बारह अट्ठारह और तीस और ये छः। अब कैसे रिलेट करें इन सबको हम लोग, ये चेक करना है हमको। सोलह बत्तीस चालीस और ये आठ, पैटर्न फाइंड करके वहाँ पे क्वेश्चन मार्क की जगह पे फिल करना है। तो अगर हम लोग देखें यहाँ जो ऊपर वाले नंबर हैं बारह अट्ठारह तीस, बारह हमारा क्या है नीचे वाला नंबर का छः गुणे दो, अट्ठारह क्या है छः गुणे तीन, तीस क्या है छः गुणे पाँच, यानी तीनों नंबर ऊपर वाले छः के मल्टीपल है। यहाँ पे देखें सोलह हमारा क्या है आठ गुणे दो, बत्तीस क्या है आठ गुणे चार, चालीस क्या है आठ गुणे पाँच, यानी ऊपर वाले सारे नंबर नीचे वाले नंबर्स के मल्टीपल हैं, नंबर के मल्टीपल हैं। तो यहाँ पे हमारा जो चाहिए छत्तीस अट्ठारह सत्ताईस। अब यहाँ क्वेश्चन मार्क, क्वेश्चन मार्क की जगह पे हमको वो नंबर रखा जाएगा ऑप्शन वाला जो तीनों को डिवाइड करे, छत्तीस अट्ठारह और सत्ताईस को डिवाइड करे, यानी नीचे वाला नंबर जो है देखिए उसका मल्टीपल है ऊपर वाले तीनों नंबर। तो अगर छः हम लोग रखें तो देखिए छत्तीस छः गुणे छः हो जाएगा, अट्ठारह छः गुणे तीन तीन, लेकिन सत्ताईस हमारा छः का गुणज नहीं है तो ऑप्शन ए नहीं सेट हो रहा है। ऑप्शन बी नौ है तो नौ चौके छत्तीस, नौ दूनी अट्ठारह, नौ तीन सत्ताईस, तो ये ऑप्शन बी हमारा करेक्ट हो गया। यहाँ क्या रखा जाएगा नौ, क्योंकि छत्तीस को हम लोग लिख सकते हैं नौ गुणे चार, अट्ठारह को नौ गुणे दो, सत्ताईस को नौ गुणे तीन। अब देखें क्या ऑप्शन सी हमारा भी नहीं करेक्ट होगा। सी बारह है तो बारह तिया छत्तीस हो गया, छत्तीस तो डिवाइड हो गया लेकिन अट्ठारह डिवाइड नहीं हो रहा, सत्ताईस भी डिवाइड नहीं होगा। अगला ऑप्शन अट्ठारह है तो छत्तीस डिवाइड हो गया, अट्ठारह डिवाइड हो गया लेकिन सत्ताईस डिवाइड नहीं होगा, तो ऑप्शन एक ही फिट बैठ रहा है हमारा ऑप्शन बी नाइन।